हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ की इंग्लिश की बुक से chapter number three, two stories about flying की समरी। इसमें दो स्टोरीज़ हैं, एक है his first flight जिसकी राइटर है लियाम ओ'फ्लेहर्टी और दूसरी स्टोरी है ब्लैक एरोप्लेन जिसके राइटर हैं फ्रेडरिक फॉर्सिथ। तो चलिए सबसे पहले his first flight की समरी को पढ़ लेते हैं। ये स्टोरी एक सीगल के बारे में है। सीगल एक ऐसा समुद्री पक्षी होता है जो समुद्र के किनारे पाया जाता है और समुद्र से मिलने वाली मछलियों का वो शिकार करता है। राइटर कहते हैं एक छोटा समुद्री पक्षी जिसका नाम, जिसे हम सीगल कहते हैं, वो लेज के किनारे बैठा हुआ था, लेज पर अकेला बैठा हुआ था। अब लेज क्या होता है? ये एक रॉक है और इस पर एक रॉक आगे की ओर निकली हुई है, इसे लेज कहते हैं और सीगल यहीं पर बैठा हुआ था। राइटर कहते हैं वो अकेला बैठा हुआ था और उसके दो भाई और बहन पहले ही उड़ चुके थे, लेकिन सीगल को उड़ने से डर लगता था। वो किसी तरह से चट्टान के किनारे पर उसने दौड़ लगाई और अपने पंख फड़फड़ाने की कोशिश की तो वो डर गया। क्यों डर गया? क्योंकि नीचे जो समुद्र था वो फैला हुआ था और नीचे गहराई थी, इसलिए वो अपना सिर झुकाता है और दौड़ कर चट्टान के नीचे बने अपने होल में चला जाता है, जहां पर वो रात को सो जाता है। यानी कि वो इतना डरपोक था कि वो उड़ने से इसलिए डर रहा था ताकि वो ये सोच रहा था कि अगर वो उड़ेगा तो उसका जो पंख है उसे वो सपोर्ट नहीं करेगा और वो नीचे की ओर गिर जाएगा। इस डर की वजह से वो उड़ नहीं पा रहा था। लेकिन उसके जो भाई थे, उसके बहन थे, उससे यानी सीगल से उन लोगों के पंख छोटे थे, लेकिन फिर भी वो उड़ गए थे, उन्होंने उड़ना सीख लिया था। लेकिन सीगल डुबकी लगाने की भी हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था, इसलिए वो उदास हो गया था। उसके माँ-बाप तेज़ आवाज़ में चहचहाते हुए आते हैं और उसे डांटते हैं और वो उन्हें कहते हैं कि जब तक वो उड़ना नहीं सीखेगा तब तक वो उन्हें भूखा ही रहने देंगे। लेकिन अपने माँ-बाप के डांटने के बाद भी वो हिल नहीं पाता है, वो उड़ने की कोशिश नहीं कर पाता है, क्योंकि उसे डर लग रहा था कि अगर वो इतनी ऊंचाई से उड़ेगा तो वो नीचे गिर जाएगा और नीचे गिरने के बाद वो समुद्र में डूब जाएगा। ये सारी बातें 24 घंटे पहले हुई थी और तब से लेकर के अभी तक सीगल के पास कोई नहीं आया था, क्योंकि उसने खुद ही उड़ने की कोशिश नहीं की थी। और एक दिन पहले यानी 24 घंटे पहले सीगल ने अपने माता-पिता को उनके भाई और बहन के साथ उसने उड़ते देखा था और उनके माता-पिता सीगल के भाई और बहन को उड़ना सिखा रहे थे, लहरों पर तैरना सिखा रहे थे और मछली पकड़ने के लिए डुबकी लगाने की शिक्षा दे रहे थे। सीगल ने अपने बड़े भाई को उसकी पहली हेरिंग मछली पकड़ते हुए और उसे निगलते हुए देखा था और वो एक चट्टान पर खड़ा था और उसके माता पिता फख्र से कूकते हुए चारों तरफ उसके चक्कर लगा रहे थे और सीगल के ऊपर पूरा परिवार उसकी कायरता की वजह से उस पर हंस रहा था। सूरज अब आसमान के ऊपर चढ़ रहा था, यानी दोपहर हो रही, और सीगल जिस चट्टान पर था उस चट्टान का मुंह दक्षिण की तरफ था, इसलिए धूप तेज थी। उसने उसे गर्मी लगने लगी क्योंकि उसने कल रात से कुछ भी नहीं खाया था। वो धीरे धीरे चट्टान के किनारे पर गया और एक टांग को पंखों के नीचे छुपा लिया और दूसरी टांग पर खड़े होकर उसने अपनी एक आंख मूंद ली और फिर दूसरी ओर उसने सोने का बहाना किया। फिर भी उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है। उसने अपने भाइयों और बहन को अपनी गर्दनों में सिर छुपाकर पठार पर लेटे हुए ऊँघते हुए देखा था। वो देखा, उसने क्या देखा कि उसके भाई और बहन गर्दन में सिर छुपाकर जो पठार है उसके ऊपर लेटे हुए ऊँघते हुए उसने देखा। सीगल के पिता अपनी सफ़ेद पीठ पर अपने पंखों को साफ कर रहा था। सिर्फ सीगल की माँ ही उसकी तरफ देख रही थी और उसकी माँ एक पठार पर ऊंची ज़मीन पर खड़ी थी। कभी कभी वो अपने पैरों में पड़ी मछली को काट रही थी और अपनी चोंच को दोनों ओर से चट्टान से रगड़कर साफ कर रही थी। अब सीगल जब देखता है कि उसकी माँ भी मछली खा रही है तो ये जो सीन था, इस सीन ने उसे पागल बना दिया था। वो अपनी माँ से कुछ भोजन के लिए प्रार्थना करने लगा और वो दुख से पुकारता रहा और एक या दो मिनट के बाद वो खुशी से चीखा। क्यों खुशी से चीखा? उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा उठाया था और वो उसकी तरफ उड़ गई थी। वो एक्साइटमेंट से आगे की ओर झुका जिस चट्टान पर वो खड़ा था और उसने अपने पैरों से चट्टान को पीटा। जैसे ही वो उड़ रही थी, यानी जैसे ही उसकी माँ उड़ रही थी, उसके नज़दीक जाने की उसने कोशिश की। किसने की? सीगल ने उसके नज़दीक जाने की कोशिश की, अपनी माँ के नज़दीक जाने की कोशिश की, लेकिन जब वो उसके बिल्कुल सामने थी वो रुक गई, यानी कि वो चट्टान से थोड़ी ही दूर पर थी और सी के ऊपर थी। उसके जो पंख थे वो गतिहीन थे, यानी उसके पंख रुक गए थे, वो आसमान में उड़ नहीं रही थी बल्कि वहीं पर स्टेबल थी। उसकी चोंच में मछली का टुकड़ा लगभग बच्चे की पहुंच में था, यानी सीगल के पास ही था। हैरान होते हुए उसने एक पल के लिए इंतज़ार किया, वो उसके और नज़दीक क्यों नहीं आ रही थी, क्योंकि जो सीगल था वो कहाँ था? इस चट्टान के ऊपर था यहाँ वो सीगल है और इसकी माँ यहाँ पर है और इसकी माँ ये चाह रही थी कि वो इस खाने को देख करके ही ये आगे की ओर बढ़े और ये चट्टान से आगे आए और ये उड़ना सीखे, राइट। और इसलिए वो अपने पंख, वो अपने चोंच में खाने को दबाए हुए यानी मछली को दबाए हुए वहीं पर थी। तब सीगल भूख से पागल तो ऐसे ही हो गया था। फिर उसने मछली को पकड़ने के लिए वो आगे आया और फिर चीख के साथ वो आगे बढ़ा और वो चट्टान से नीचे की ओर गिर पड़ा। उसका दिल थम सा गया, उसे कुछ भी सुनाई नहीं दिया। अगले ही पल उसने अपने पंखों को फैले हुए महसूस किया, यानी वो जैसे ही नीचे की ओर गिरा उसे ये महसूस हुआ कि उसके जो पंख हैं वो फैल गए हैं और उसकी छाती से हवा टकराती है। और तब उसने पेट के नीचे और पंखों के नीचे हवा को महसूस किया। उसने अपने पंखों के किनारे पर हवा काटती हुई महसूस की। जब वो सिर के बल नहीं गिर रहा था, वो धीरे-धीरे नीचे और ऊपर की ओर उड़ रहा था। उसके दिल में डर नहीं था। उसका सिर चकराने लगा। फिर उसने एक बार पंख फड़फड़ाए और वो ऊपर की ओर बढ़ गया और उसकी माँ अपने पंखों से तेज शोर करते हुए वहाँ से गुजरी। उसने माँ को फिर चीख कर जवाब दिया। फिर उसका जो पिता था वो चीखते हुए उसके ऊपर से उड़ा। उसके दो भाई और बहन को अपने चारों तरफ घोड़े की तरफ आगे उछाल कर तिरछे ऊपर उड़ते हुए तथा नीचे डुबकी लगाते हुए देखा। यानी वो जैसे ही समुद्र के तरफ गिरता है तो उसके पंख ऑटोमेटिक वो, वो खुल जाते हैं और वो उड़ना शुरू हो जाता है और वो अपने दो माँ बाप को, अपने भाई बहन को अपने चारों ओर उड़ते हुए देखता है। और फिर वो भूल गया कि वो हमेशा उड़ नहीं सकता था। वो तेज से चीखता हुआ आगे की तरफ उछलकर ऊपर चढ़ने वो डुबकी लगाने लगा। अब वो समुद्र के नज़दीक था, ठीक उसके ऊपर से वो उड़ रहा था। उसने विशाल हरा समुद्र अपने नीचे देखा और छोटे-छोटे टीले उस पर तैर रहे थे और उसने अपने चोंच को दोनों ओर घुमाया और खुश होकर कांय कांय करने लगा। उसके माता-पिता, उसके भाई और बहन इस हरे फर्श पर यानी समुद्र पर उसके आगे बैठे थे। वे उसे चीखते हुए बुला रहे थे। उसने डर से चीखते हुए तथा पंखों को फड़फड़ाते हुए फिर उठने की कोशिश की। वो थका हुआ था और भूख से कमज़ोर था और अभ्यास से थककर चूर हो गया था, यानी वो कोशिश करके थककर चूर हो गया था और वो ऊपर नहीं उठ सका। उसके पाँव हरे समुद्र में डूब गए थे। फिर उसके पेट ने समुद्र को छुआ और वो इससे अधिक नहीं डूबा, वो उस पर तैर रहा था। तब उसके चारों तरफ उसका परिवार चीख रहा था, उसकी प्रशंसा कर रहा था, उसकी तारीफ कर रहा था और उनकी चोंच डॉग मछली के टुकड़े उसे भेंट कर रहे थे। यानी कि सीगल भूखा था और उसके माँ बाप ने पहले ही उसे कहा था कि जब तक वो तैरना जब तक वो उड़ना नहीं सीखेगा तब तक वो उन्हें खाना भोजन नहीं देंगे। लेकिन जैसे ही वो अपनी उड़ान भरता है, उसके माँ बाप खुशी से उसे और उसके भाई बहन खुशी से उसे डॉग मछली उसे भेंट कर रहे थे खाने के लिए। उसने अपनी पहले उड़ान भर ली थी। ये थी सीगल की कहानी और I hope ये समरी आपको पसंद आई है। तो चलिए अब पढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी की समरी, द ब्लैक एरोप्लेन। इस स्टोरी में राइटर कहते हैं, मेरे पीछे पूरब से चाँद ऊपर आ रहा था और मेरे ऊपर साफ आसमान में सितारे चमक रहे थे। यानी जो राइटर थे वो क्या कर रहे थे, वो एरोप्लेन उड़ा रहे थे। आसमान में एक भी बादल नहीं था। सोते हुए देहात के ऊपर ऊंचाई पर मैं अकेला होकर भी खुश था। यानी कि वो आसमान में एरोप्लेन उड़ा रहे थे और नीचे क्या था, नीचे पॉपुलेशन थी, लोगों के घर बसे हुए थे। आगे वो कहते हैं, मैं अपना डकोटा वायुयान यानी डकोटा जो एरोप्लेन है वो फ्रांस के ऊपर से वापस इंग्लैंड की ओर उड़ा रहा था। वो कहते हैं, मैं अपने छुट्टी का सपना ले रहा था और अपने परिवार के साथ होने के लिए उत्सुक था। यानी कि वो ये सोच रहे थे कि अब वो वापस इंग्लैंड जा रहे हैं और उन्हें छुट्टी मिलेगी और वो अपने परिवार के साथ रहेंगे और छुट्टियां बिताएंगे। फिर वो कहते हैं, मैं अपनी घड़ी मैंने देखा वो वक्त कितना था, डेढ़ बज रहा था। आगे वो कहते हैं, मैंने सोचा मुझे जल्द ही पेरिस नियंत्रण कक्ष यानी पेरिस कंट्रोल से बात करनी चाहिए और जैसे ही मैंने एरोप्लेन के अगले भाग से आगे देखा, मैंने अपने सामने बड़े शहर का प्रकाश देखा। यानी जब उन्होंने देखा तो उनके सामने एक शहर था और शहर जगमगा रहा था रोशनी से। मैंने रेडियो चलाया था, यानी राइटर ने रेडियो चलाया था, यानी Paris control Dakota D S zero eight eight, क्या आप मुझे सुन सकते हैं, मैं इंग्लैंड जा रहा हूँ, ओवर। ये उन्होंने रेडियो चलाया था और अपना मैसेज दिया था। रेडियो से आवाज़ आती है, D S S zero eight eight, मैं आपको सुन सकता हूँ, अब आपको बारह डिग्री पश्चिम की तरफ मुड़ जाना चाहिए। D S zero eight eight over. फिर जब वो मैसेज देते हैं तो वापस उधर से मैसेज आता है कि आपको बारह डिग्री पश्चिम की तरफ मुड़ जाना चाहिए। फिर राइटर क्या कहते हैं कि मैंने मानचित्र यानी मैप की तरफ और कंपास की तरफ देखा। दूसरा और लास्ट जो फ्यूल टैंक था उसे चालू किया और डकोटा को बारह डिग्री पश्चिम इंग्लैंड की तरफ मोड़ दिया। फिर वो कहते हैं, फिर वो अपने आप में सोचते हैं कि मैं नाश्ते के ठीक समय बाद पहुंच जाऊंगा, एक अच्छा बड़ा अंग्रेजी नाश्ता खाऊंगा। सब कुछ ठीक था और ये उड़ान जो थी सरल थी, यानी कोई प्रॉब्लम्स नहीं थी, वो आराम से उड़ रहे थे।
लेकिन फिर जैसे ही वो बादलों को देखते हैं, पेरिस 150 किलोमीटर उनके पीछे था और आंधी वाले बादल बहुत बड़े थे, यानी उनके सामने बादल थे और वो भी आंधी वाले बादल थे। वे उनके सामने आसमान में खड़े हुए काले माउंटेन की तरह नज़र आ रहे थे। वो कहते हैं कि मैं जानता था कि मैं उनके ऊपर से नहीं उड़ सकता था और नॉर्थ और साउथ की तरफ बादलों का चक्कर लगाने के लिए इनफ फ्यूल उनके पास नहीं था। जब वो बादलों के माउंटेन को देखते हैं, आंधी को देखते हैं, तो वो सोचते हैं कि उनके पास तो ईंधन भी नहीं है, उनके पास फ्यूल भी नहीं है। तो उन्होंने सोचा कि उन्हें पेरिस लौट जाना चाहिए। वो घर जाना चाहते थे, उन्हें नाश्ता चाहिए था, इसलिए वो सोचते हैं कि वो खतरा को उठाएँगे। फिर वो सोचते हैं कि वो खतरा उठाएँगे, वो इंग्लैंड ज़रूर जाएँगे इस आंधी से होते हुए। और फिर वो अपने पुराने डकोटा को सीधे आंधी में उन्होंने उड़ाया। बादलों के बीच अचानक सभी कुछ काला था। एरोप्लेन के बाहर कुछ भी देखना पॉसिबल नहीं था। पुराना एरोप्लेन हवा में उछला और मुड़ा और उनका कंपास उन्होंने जब देखा, उन्हें अपनी आँखों पर भरोसा नहीं हुआ। कंपास गोल गोल घूम रहा था और अचानक ख़राब हो गया था। दूसरे इंस्ट्रूमेंट भी सडनली ख़राब हो गए। उन्होंने रेडियो चलाने की कोशिश की और उन्होंने कहा, पेरिस कंट्रोल, पेरिस कंट्रोल, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? वो पेरिस कंट्रोल से मैसेज देना चाहते थे, लेकिन मैसेज नहीं मिल पा रहा था क्योंकि उनके जो दूसरे इंस्ट्रूमेंट थे वो सडनली ख़राब हो गए थे। जब वो मैसेज देते हैं तो उन्हें कोई भी आंसर नहीं मिलता है और उनके पास ना रेडियो था, ना उनके पास कंपास था और वो देख भी नहीं सकते थे कि वो कहाँ हैं और आंधी में वो खो गए थे। और तब उन्हें अपने नज़दीक काले बादलों में उन्हें दूसरा एक एरोप्लेन नज़र आता है। उसके एरोप्लेन के जो पर होते हैं उसके ऊपर रोशनी नहीं थी, लेकिन वो उन्हें आंधी में उड़ता हुआ देख सकते थे। ऑथर कहते हैं कि दूसरे एरोप्लेन में जो पायलट था उसका चेहरा उनकी ओर मुड़ा हुआ था। दूसरे पायलट को देखकर वो खुश थे। दूसरे एरोप्लेन में बैठे हुए पायलट हाथ हिलाते हैं, उन्हें कहते हैं कि मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ। वो जानते थे, यानी कि ऑथर जानते थे कि वो खो गए हैं। उन्होंने सोचा शायद ये मेरी हेल्प करने की कोशिश कर रहा है। दूसरे एरोप्लेन के पायलट ने एरोप्लेन को नॉर्थ की तरफ ऑथर के डकोटा के आगे मोड़ा, जिससे ऑथर के लिए उनके पीछे जाना आसान हो गया।
आधे घंटे तक वो अजनबी काला एरोप्लेन उनके आगे था और अब पाँच से दस मिनट तक उड़ने का पेट्रोल ही डकोटा में बचा था। ऑथर को फिर डर लगने लगा था, लेकिन तब उसने यानी जो दूसरा एरोप्लेन था वो नीचे जाना शुरू किया और ऑथर अपने डकोटा के साथ आंधी में उस दूसरे एरोप्लेन के पीछे गए। अचानक ही वो बादलों से बाहर आ जाते हैं और उन्होंने अपने आगे रोशनी की दो लंबी रेखाएँ देखी और वो क्या था? एक रनवे था, एक एयरपोर्ट था। वो सुरक्षित थे, वो सेफ थे और वो काले एरोप्लेन में अपने दोस्त को ढूँढने के लिए मुड़ते हैं, लेकिन आसमान खाली था, वहाँ कुछ भी नहीं था। वो कंट्रोल सेंटर जाते हैं और उन्होंने एक लेडी से पूछा कि वो कहाँ थे और दूसरा जो एरोप्लेन था उसका पायलट कौन था। वो उन्हें thanks कहना चाहते थे। उसने स्ट्रेंजली ऑथर को देखा और फिर वो हंस दी। वो कहती है कि दूसरा एरोप्लेन इस आंधी में ऊपर आसमान में आज रात कोई दूसरा एरोप्लेन नहीं उड़ रहा था, सिर्फ आपका वायु सिर्फ आपका एरोप्लेन ही उसे रडार पर दिखाई दिया। इसके बाद ऑथर हैरत में पड़ जाते हैं और वो सोचते हैं किसने उन्हें बिना कंपास के, बिना रेडियो और बिना टैंक में अधिक ईंधन होते हुए भी, यानी टैंक में अधिक ईंधन ना होते हुए भी सेफली पहुँचाने में मदद की थी। उस काले अजनबी एरोप्लेन में बिना रोशनी के उड़ने वाला पायलट कौन था? यानी कि वो हैरत में थे कि जब उस लड़की से उन्होंने पूछा कि आसमान में दूसरा पायलट कौन था तो उसने इनकार कर दिया था और उसने कहा, उसने ये कहा कि आसमान में सिर्फ आपका ही रडार पर एरोप्लेन था। ये सुनकर वो हैरत में पड़ते हैं कि उनकी हेल्प करने वाला दूसरा पायलट कौन था। I hope ये समरी आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.